स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं आप सब? daily current affairs के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। नफ्ताली बेनेट ने किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इन्होंने इजराइल प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है और इन्होंने बेंजामिन नेतन्याहू को जगह ली है। और जो बेंजामिन नेतन्याहू थे ये 12 साल तक इजराइल के पीएम रह चुके हैं और नफ्ताली बेनेट सबसे कम अंतर 60 और उनसठ मतों के साथ विश्वास मत इन्होंने प्राप्त किया है। जो नफ्ताली बेनेट है यह दक्षिणपंथी यामिना पार्टी के नेता हैं, यामिना पार्टी से यह संबंधित हैं और ये इजराइल के तेरहवें प्रधानमंत्री बने हैं। हमारे पीएम मोदी ने भी बधाई दी है इन्हें ट्वीट करके और पीएम मोदी चाहते हैं कि भारत और इजराइल दोनों देशों के बीच रणनीतिक साझेदारी को और अधिक मजबूत बनाना चाहते हैं हमारे पीएम नरेंद्र मोदी। तो इसका राइट आंसर है इजराइल। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत के किस राज्य से जीआई प्रमाणित जर्दालू आमों की पहली खेप यूनाइटेड किंगडम को निर्यात की गई थी? तो जैसे कि हम सभी देख फोटो में आप सभी देख पा रहे हैं कि यह खेप भेजी गई है बिहार से। बिहार के भागलपुर से जीआई इंडेक्स, जी जीआई इंडेक्स होता है जियोग्राफिकल इंडेक्स प्रमाणित जर्दालू आमों की जो पहली वाणिज्यिक खेप है उसे यूनाइटेड किंगडम को निर्यात की जा चुकी है। इसके अलावा मई महीने में जो बिहार के मुजफ्फरपुर की चर्चित शाही लीची है उसकी पहली खेप भी मई महीने में भेजी जा चुकी थी। इन आमों को जो ये जर्दालू आम है इन्हें एपिडा कंपनी के लखनऊ स्थित पैक हाउस में पैक करके इन्हें यूनाइटेड किंगडम को निर्यात किया गया है। ये आम इन्हें जियोग्राफिकल इंडेक्स क्यों मिला है? तो इनको मिला है इनकी विशिष्ट सुगंध और स्वाद के लिए। जो जर्दालू आम है इनको 2018 में जीआई टैग मिला था। तो इसका राइट आंसर है बिहार। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। श्री वेंकटेश्वर मंदिर स्वामी मंदिर की आधारशिला कहाँ रखी गई है? जो वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर है, जैसे कि आप मैप में देख पा रहे हैं ये इंडिया का मैप है और इसके टॉप में जो स्टेट है वह है जम्मू एंड कश्मीर। यहाँ पर इनकी आधारशिला रखी गई है। जम्मू में तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के भगवान वेंकटेश्वर मंदिर की आधारशिला रविवार को रखी गई थी। जब यह आधारशिला रखी गई थी तो वहाँ पर उस समारोह में केंद्रीय मंत्री किशन और किशन रेड्डी, जितेंद्र सिंह और जो वहाँ के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा, ये शामिल थे। और जो मंदिर का प्रबंधन होगा वह वही देखेगा जो आंध्र प्रदेश में तिरुमाला तिरुपति के भगवान वेंकटेश्वर मंदिर का प्रबंधन देखता है। तो वहाँ का प्रबंधन देखता है टीटीडी, वही इस मंदिर का प्रबंधन भी देखेगा। इस मंदिर के लिए सरकार ने बासठ एकड़ भूमि दान में दी है। बासठ एकड़ भूमि इस मंदिर के लिए दी गई है तो यह मंदिर की स्थापना आधारशिला रखी गई है जम्मू एंड कश्मीर में। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्यू मैथ ने शिक्षण और सीखने के अनुभव को बदलने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? इसमें दोनों ही चीज़ें शामिल है, शिक्षण भी कर सकते हैं और शिक्षक भी बन सकते हैं, दोनों को अनुभव दिया जाएगा। तो कक्षा एक से लेकर बारह तक के बच्चों के लिए स्कूल के बाद जो गणित एवं कोडिंग कार्यक्रम की प्रदाता थे क्यू मैथ, उन्होंने शिक्षण और सीखने के अनुभव को बदलने के लिए गूगल फॉर एजुकेशन के साथ भागीदारी की है। तो क्यू मैथ ने गूगल के साथ भागीदारी कर ली है। जो क्यू मैथ शिक्षक और शिक्षकों को गूगल फॉर एजुकेशन प्रमाण पत्र दिया जाएगा। जब वो बच्चे पढ़ाई करेंगे, उन्होंने कंटिन्यू बारह महीने तक अगर इसकी पढ़ाई करी है और उनका प्रदर्शन अच्छा है तो उन्हें गूगल फॉर एजुकेशन के, के द्वारा प्रमाण पत्र दिया जाएगा और शिक्षकों को भी इसका प्रमाण पत्र दिया जाएगा। जो क्यूमैथ है उसके सबसे पहले शिक्षक कह लो या संस्थापक कह लो या सीईओ मनन खुरमा है। मनन खुरमा ने इसकी, इसको डेवलप किया है क्यूमैथ को। तो इसका राइट आंसर होगा गूगल। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, होम इन द वर्ल्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? होम इन द वर्ल्ड नामक पुस्तक लिखी है अमर्त्य सेन ने। ये नोबेल पुरस्कार विजेता हैं और हाल फिलहाल में ये हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्राध्यापक भी हैं। ये एक अर्थशास्त्री हैं और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में ही इनको उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जैसे कि नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने अपना संस्मरण होम इन द वर्ल्ड में लिखा है कि उन्होंने बताया है कि कैसे रविन्द्रनाथ टैगोर, टैगोर ने उन्हें अपना नाम अमर्त्य दिया था। और जो यह संस्मरण है होम इन द वर्ल्ड, इसका प्रकाशन जुलाई में पेंगुइन रैंडम हाउस द्वारा किया जाएगा। तो यह हार्वर्ड विश्वविद्यालय में प्राध्यापक हैं और जो हाल फिलहाल में ही तीनों नए कृषि कानून आए हैं इसके खिलाफ भी ये किसान आंदोलन का समर्थन करते हैं। इन्होंने तीनों कृषि कानूनों का जो भी कानून आए थे उनका खिलाफ हैं ये, और जो किसान आंदोलन चल रहा है उसका सम, उसके समर्थक बने हुए हैं। तो इसका राइट आंसर है अमर्त्य सेन। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नमस्ते योग नामक ऐप किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो जो नमस्ते योग नामक ऐप है इसको आयुष मंत्रालय द्वारा सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए एक शुरुआती कार्यक्रम का आयोजन किया था। उसमें यह कार्यक्रम जो था वह आयुष मंत्रालय द्वारा किया गया था। इन्होंने आयुष मंत्रालय ने मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान के सहयोग से यह कार्यक्रम आयोजित किया था। और जो यह कार्यक्रम था इसमें कई योग गुरुओं और अनुभवी योग प्रतिपादकों को वर्चुअल मंच पर एक साथ लाए जाने के लिए यह कार्यक्रम शुरू किया गया था। इसमें आईडीवाई 2021 के केंद्रीय विषय we with yoga we at home, अब एक साथ योगा और वो भी घर पे, के महत्व को रेखांकित किया। नमस्ते योगा नामक ऐप को समर्पित एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की थी इन्होंने। इसी दिन सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर इन्होंने न, जो नमस्ते योगा एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन है, इसको लॉन्च किया था। ऐप है, इसको आयुष मंत्रालय ने लॉन्च किया था। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन का निधन हो गया है, यह कौन है? तो यह है सूरत सिंह माथुर। इन्होंने जो उन्नीस सौ बावन में हेलेंस्की ओलंपिक में भाग लिया था, जो उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक हुआ था हेलेंस्की, इसमें इन्होंने भाग लिया था और हाल फिलहाल में इक्यानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। ये हेलेंस्की खेलों में पहली बार राष्ट्रीय चैंपियन बने थे और इन्हें जब ये रिटायर्ड हो गए थे उसके बाद 2000 इसके बाद इन्होंने जैसे कि एथलीट्स को कोच के रूप में और शिक्षक के रूप में भी इन्होंने काम किया था रिटायर्ड होने के बाद भी। और साल 2009 में कुवैत सिटी में मुख्यालय के उद्घाटन के दौरान इन्हें ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया द्वारा सम्मानित भी किया गया था 2009 में कुवैत सिटी में। तो इसका राइट आंसर है सूरत सिंह माथुर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, भारतीय तटरक्षक बल ने किस जानवर की रक्षा के लिए ऑपरेशन ओलिवा के तहत एक विमान सेवा में लगा है? तो जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जैसे कि ये ओलिव रिडले कछुए हैं, यह जब ऑपरेशन ओलिविया सबसे पहले आईसीजी द्वारा 1980 में शुरू किया गया था। और यह क्यों शुरू किया गया था? जब नवंबर से दिसंबर के महीनों में ओलिव रिडले कछुए प्रजनन के लिए उड़ीसा तट पर घोंसला बनाते हैं, तब हर साल यह ऑपरेशन चलाया जाता है, ताकि क्योंकि यह लुप्त प्राय प्रजातियां हैं, यह बहुत ही कम मात्रा में दिखाई देती हैं, इसलिए इनकी रक्षा करने के लिए ऐसा किया जाता है। जो तटरक्षक बल होते हैं वह नवंबर से मई महीने तक 24 घंटे इनकी निगरानी करते हैं। और तटरक्षक बल ने हाल ही में कानून लागू किया है कि उड़ीसा के ओलिव रिडले कछुओं की रक्षा के लिए ऑपरेशन ओलिविया चलाया जाएगा। सबसे पहले यह ऑपरेशन चलाया गया था 1980 में, तो इसका राइट आंसर होगा ओलिव रिडले कछुआ। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना शुरू की गई है? जैसे कि आप इंडिया के मैप में इसकी लोकेशन देख पाएंगे, यह है तेलंगाना राज्य। तो जो तेलंगाना सरकार है इस प्रकार की पहली पायलट परियोजना के परीक्षण के लिए 16 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों का चयन किया गया है। 16 प्राथमिक केंद्रों का चयन किया गया है जहां से यह दवाइयों को ले जाकर दवाइयों की डिलीवरी करेगी। इस परियोजना में जो ड्रोन के जरिए दवाइयों की डिलीवरी करना शामिल है। अब ड्रोन के जरिए इसकी डिलीवरी करना है तो इसके लिए परमिशन भी लेनी पड़ेगी। तो जो नागरिक उड्डयन मंत्रालय की मंजूरी के बाद इसकी शुरुआत की जा रही है। जो नागरिक उड्डयन मंत्रालय है उसकी मंजूरी इसको मिल गई है।
इस परियोजना को तेलंगाना सरकार विश्व आर्थिक मंच और हेल्थ नेट ग्लोबल के सहयोग से संचालित करेगी। तो इसका राइट आंसर है तेलंगाना। बहुत ही अच्छी योजना है, बहुत ही अच्छा कार्य है। कोविड नाइन्टीन में ऐसे कार्य की बहुत ज़रूरत है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में चर्चित फेम सेकंड योजना क्या है? जो फेम सेकंड योजना है वो इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों को प्रोत्साहन देने से, क्योंकि फ्यूल जो है वह बहुत दिन पे दिन महंगा होता जा रहा है, इसकी कीमतें बहुत बढ़ती जा रही हैं, इसलिए जोर दिया जा रहा है इलेक्ट्रिक वाहनों की तरफ। जैसे कि भारी उद्योग मंत्रालय ने इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाहन प्रौद्योगिकी के विनिर्माण को बढ़ावा देने और स्थायी विकास सुनिश्चित करने के लिए अप्रैल 2015 को फ्रेम इंडिया चरण फर्स्ट लागू किया था। 2015 में इसका चरण फर्स्ट लागू किया गया था और देश में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक व्हीकल के चरण सेकंड को भी मंजूरी दे दी गई है। जो इसका फर्स्ट चरण था वह पूरी सुचारू रूप से चालू उन्नत रहा है, तो अब इसके सेकंड पार्ट को भी मंजूरी दे दी गई है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य है प्रदूषण और ईंधन की सुरक्षा के मुद्दे को भी दूर करता है यह, इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ोतरी दी जा रही है। आते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये आज का हमारा लकी क्वेश्चन है, इसका जवाब देकर आप लकी विजेता बन सकते हैं। किस राज्य सरकार ने लोगों को कोविड नाइन्टीन महामारी के बारे में जागरूक करने के लिए युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान शुरू किया है? आपकी हेल्प के लिए इंडिया के मैप में इस स्टेट की लोकेशन भी दिखाई जा चुकी है, आपको बताना है कौन सा स्टेट है। Thank you for watching, have awesome day. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।